नमस्कार दोस्तों, कंप्लीट spoken English course वो भी PDF के साथ आज हमारे इस कोर्स का है बारहवां दिन यानी कि क्लास नंबर 12 और आज हम सीखने वाले हैं English में वाक्य यानी कि सेंटेंस कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं चाहूंगा आप एक बार इन चार सेंटेंसेस को देखिए और बताइए कौन सा सेंटेंस सही है। और अगर आपने बता दिया तो ये आप मान लीजिए कि आपको English ऑलरेडी आती है, आपका लेवल बेसिक नहीं है, जीरो नहीं है, आप कुछ हद तक इंटरमीडिएट लेवल तक पहुंच चुके हैं। तो आपने क्या पहचान लिया है? देखिए, she my is best friend ये गलत है, my best friend is best she ये भी गलत है, my friend friend is she my best ये भी गलत है, she is my best friend ये बिल्कुल सही है। तो अगर आप सभी का जवाब मेरे साथ मिल गया है तो आज ही बहुत खुश हो सकते हैं आप कि आपका लेवल बेसिक तो बिल्कुल भी नहीं है। और अगर फिर भी आपको डाउट है कि पिछले वाला बहुत आसान सा सेंटेंस था तो आप इन सेंटेंसेस को देखकर बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। Okay, what here doing you are ये गलत है, doing you are what here ये भी गलत है, और what are you doing here ये बिल्कुल सही है, what you are here doing ये बिल्कुल गलत है। और अगर आप यहां भी सही सेंटेंस को पहचानने में कामयाब हो गए हैं, अब तो आपको मान लेना चाहिए, मैं झूठी तसल्ली नहीं दे रहा हूं, आप सबका English का लेवल है वो बेसिक या जीरो बिल्कुल नहीं है। तो अब हम सीखेंगे कि English में सेंटेंस कितने तरीके से बनाए जा सकते हैं। और जब भी आप English बोलना शुरू करते हो, अगर आपको इन सेंटेंस के सभी टाइप्स की जानकारी है तो आप कभी भी English में कोई गलत सेंटेंस नहीं बोलेंगे। तो हम बात कर रहे हैं English में वाक्य यानी कि सेंटेंस की। जाहिर सी बात है हम सब ट्रांसलेशन के थ्रू English सीखते हैं, तो आपको डेफिनेशन अगर पता हो कि सही सेंटेंस का मतलब क्या होता है तो ध्यान से देखिएगा। ग्रुप ऑफ वर्ड्स यानी कि कुछ शब्दों का समूह ग्रुप में अगर वो गिव्स देता है हमें कंप्लीट सेंस यानी कि पूरा मतलब देता है, उसका एक अर्थ निकलता है, वही हमारा क्या है, सेंटेंस है। आपने पिछले दो सेंटेंसेस जो सही देखे हैं उनके अलावा भी तो हमने लिखे थे ना, उन्हीं शब्दों को आगे पीछे लिखा हुआ था, गलत ऑर्डर में लगा रखा था, लेकिन जो सही सेंटेंस आप लोगों ने पहचाना, आपने ये मान लिया, अगर हमें उस वाक्यों के ग्रुप से कोई मतलब ही नहीं मिल रहा है तो वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके रूल्स होते हैं और उनको सीखे बिना English तो भाई बिल्कुल नहीं बोली जा सकती। तो देखिए, टाइप होते हैं सेंटेंस के, और English में सिर्फ और सिर्फ पांच तरह के ही सेंटेंस बनते हैं। सबसे पहले है असर्टिव या डेक्लेरेटिव। ये दो सेंटेंस नहीं है, एक ही है, बस नाम अलग-अलग है। ठीक है, जैसे मैं एक टीचर भी हूं और मेरा नाम Satender भी है, तो इसे हम कहते हैं स्टेटमेंट फॉर्म, क्योंकि आप एक बात कहते हैं, एक स्टेटमेंट देते हैं, जैसे I am a teacher, my name is Satender, I live in Bhiwani, I have a YouTube channel, my parents live in Bhiwani. तो अगर मैं कोई भी ऐसी बात बोलता हूं मेरे बारे में जो कि एक सच है, तो वो मैं क्या दे रहा हूं, एक स्टेटमेंट दे रहा हूं कि I go to gym daily, कि मैं रोज जिम जाता हूं, ये भी एक स्टेटमेंट दे दी है।
इसलिए इस तरह के टाइप को बोलते हैं स्टेटमेंट फॉर्म। हम सभी सेंटेंस टाइप के एग्जाम्पल भी करेंगे ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आप उसके बाद गलत English का कोई भी सेंटेंस बोल ही नहीं पाओगे। सेकंड है इंपेरेटिव और इसको हम कमांड फॉर्म बोलते हैं। तीसरा है इंटेरोगेटिव यानी कि सवाल पूछने वाली जो फॉर्म होती है। फिर है एक्सक्लेमेटरी, इसको हम एक्सक्लेमेशन फॉर्म बोलते हैं। जब अचानक से आपका कोई इमोशन आपको बताना हो सेंटेंस में, वो होती है ये फॉर्म। फिर लास्ट है ऑप्टेटिव, जिसमें हम विशेष और प्रेयर्स यानी कि हम किसी को दुआ करते हैं, ग्रीट करते हैं, आशीर्वाद देते हैं, वो सारे सेंटेंस हमारे ऑप्टेटिव में आते हैं। और आपको सबसे इंटरेस्टिंग यहां पर जो लगेगा वो ये ऑप्टेटिव ही लगेगा। तो पहला टाइप है असर्टिव, यानी कि आपने कुछ कह दिया, आपने कुछ बता दिया, उसी को कहते हैं असर्ट करना, अपनी बात को रखना, यानी assertive sentence. Assertive sentence state करता है, बताता है क्या, अ फैक्ट जो कि सच हो या अ जनरल ट्रूथ, या जो सच सबने मान रखा हो, साइंटिस्ट ने जो प्रूव कर रखा है। जैसे the sun rises in the east, इसको आप मैं क्या इस धरती पे कोई भी बदल नहीं सकता, ठीक है। जैसे ये सोलर सिस्टम है, इसके एट प्लैनेट्स हैं, इसको कोई बदल नहीं सकता। अगर मैं कहूं चार दिशाएं होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इसको कोई बदल नहीं सकता। पानी को अगर आप गर्म करते हो वो उबलने लगता है, उसे कोई नहीं बदल सकता। एक मैग्नेट होता है, उसके दो पोल्स होते हैं नॉर्थ साउथ, इसको कोई बदल नहीं सकता। यानी कि जो हमारे वैज्ञानिकों ने, साइंटिस्ट ने बात प्रूव कर दी है, वो कहीं ना कहीं एक साइंटिफिक फैक्ट हो या जनरल ट्रूथ, जैसे honesty is the best policy, है ना। तो इस तरह के जितने भी बातें पूरे समाज ने मान ली हैं वो हमारे जनरल ट्रूथ में आते हैं। सबसे पहला एग्जांपल देखो, वही आ गया, honesty is the best policy, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, लेकिन ये इसी का टाइप है और पॉजिटिव जो सेंटेंस हो उसको हम अफर्मेटिव कह देते हैं। अब एक सिंपल सेंटेंस जो हम नॉट के साथ इस्तेमाल करते हैं, तो ये शब्द जब आपका एक सिंपल सेंटेंस में आ जाए वो कहलाता है नेगेटिव सेंटेंस। जैसे he is not my father, आप कहते हैं ये मेरा पड़ोसी नहीं है, he is not my neighbour, और तुम मेरे स्टूडेंट नहीं हो, you are not my student, तुम मेरे दोस्त नहीं हो, you are not my friend. तो ऐसे आप कोई भी सेंटेंस not के साथ कहेंगे वो आपका नेगेटिव सेंटेंस होगा। I go to gym every day, देखो मैं हर बात लिख भी देता हूं, बोल भी देता हूं, और जिम डेली मैं जा नहीं पाता, हफ्ते में तीन या चार बार मुश्किल से मैनेज हो जाता है, लेकिन आप सब इस बात को गांठ बांध लो और किया करो, बड़ा अच्छा होता है। तो ये किस टाइप का सेंटेंस रहेगा? ये हमारा रहेगा अगेन अफर्मेटिव, जिसमें हम मानते हैं कि जो भी पॉजिटिव स्टेटमेंट आप देते हैं वो अफर्मेटिव होता है। I go to gym every day, इसमें आप नोट नहीं देख रहे तो ये नेगेटिव नहीं है। अब इसकी कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है।
Subject comes before verb. तो यहां आप देखेंगे English बोलने के लिए आपको एक कॉम्बिनेशन की जरूरत होती है, वो होता है subject plus verb plus object. तो ये आपका सबसे सिंपल सेंटेंस स्ट्रक्चर है English भाषा में। तो आपको ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट जो है वो हमेशा वर्ब से पहले आएगा इस टाइप के सेंटेंस में। फिर सब्जेक्ट हमेशा स्टार्ट होगा कैपिटल लेटर से। आप देख रहे हैं जो भी आपका सब्जेक्ट है हमेशा बड़े English के जो अक्षर होते हैं, कैपिटल लेटर जिनको बोला जाता है, वहां से शुरू होगा। और इस तरह के सेंटेंस हमेशा एक फुल स्टॉप, ये जो आप देख रहे हैं फुल स्टॉप से खत्म होगा। और अमेरिका में इसको हम कह देते हैं पीरियड। तो पीरियड किसको बोला जाता है? फुल स्टॉप को। जब भी English में आप किसी से सवाल पूछने की कोशिश करें, आप मान लीजिएगा आपका वो जो वाक्य बनेगा वो बनेगा इंटेरोगेटिव सेंटेंस इन English. और इसमें आपको किन बातों का ध्यान रखना है? सबसे पहले इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस वो होते हैं जो कि यूज टू इस्तेमाल किए जाते हैं क्या करने के लिए? क्वेश्चन समथिंग, किसी से कुछ पूछने के लिए। And it ends with a question mark. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जब भी आप किसी से सवाल पूछें तो उसके पीछे क्वेश्चन मार्क आप मान लीजिए कि लगा हुआ है। जब आप बोल रहे हैं और लिखते हैं तो लिखने पर आपको ये क्वेश्चन मार्क लगाना ही पड़ेगा। लेकिन इसके दो टाइप होते हैं। एक तो होता है टाइप पहला जो क्या से शुरू होता है, यानी सब्जेक्ट से पहले क्या आएगा। क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो, क्या वह जूस पीता है, क्या हम जिम जाते हैं। तो क्या से जो भी आपका सवाल शुरू होगा हमेशा याद रखें ये आपका हेल्पिंग वर्ब है। तो ये क्या जो है ये आपका क्या है? हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब से मेरा मतलब है अगर आप प्रेजेंट में सवाल पूछ रहे हैं तो इज एम आर आ सकता है, डू या डज आ सकता है। आप पास्ट में सवाल पूछ रहे हैं तो आपका वॉज वर आ सकता है, डिड आ सकता है, या प्रेजेंट में आपका हैज या हैव भी आ सकता है, या पास्ट में आपका हैड आ सकता है। ये सभी आपके हेल्पिंग वर्ब हैं, जैसे फ्यूचर में विल और शैल आ सकता है। तो इस तरह के हेल्पिंग वर्ब हमेशा पहले आएंगे जब आप फर्स्ट टाइप पूछना चाहेंगे जो क्या से शुरू होते हैं आपकी भाषा में। और इसका जो जवाब होता है वो हमेशा हाँ या ना में दिया जाता है। जैसे मैंने पूछा था क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो, डू यू स्पीक English, तो इसका जवाब आप क्या देंगे? सिर्फ हाँ या ना में। समझ आ गया। अब सेकंड टाइप होती है जब आप किसी से कोई कारण पूछते हो, तो इसमें कब, कहां, कैसे, कौन, इस तरह के शब्द आएंगे। और आपको हमेशा याद रखना है जब भी आप उसका English में ट्रांसलेशन करें, इनका English का जो शब्द है वो भी हमेशा सब्जेक्ट से तो पहले आएगा, लेकिन हेल्पिंग वर्ब से भी पहले आपको इन शब्दों का English ट्रांसलेशन लगाना पड़ेगा। एग्जाम्पल देखते हैं। तो फर्स्ट टाइप का एग्जाम्पल है आर यू हैप्पी नाउ, क्या तुम अब खुश हो। इसका जवाब कह देगा हां खुश हूं या नहीं खुश नहीं हूं।
Next, what is your name, आपका नाम क्या है। तो मैंने कहा था कब, कहां, क्यों, क्या, इस तरह के शब्द हमेशा क्या होंगे, डब्ल्यू एच फैमिली के सदस्य होंगे। और ये जो शब्द आएंगे डब्ल्यू एच वर्ड, ये आपके सब्जेक्ट से तो पहले आएंगे ही आएंगे, लेकिन आपकी हेल्पिंग वर्ब से भी पहले आएंगे। तो ये हमारे दो टाइप हैं और लिखते समय इनके बारे में क्या चीज हमें ध्यान रखनी है। पहला जो इसका अक्षर होगा वो हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा और ये हमेशा खत्म किससे होगा, हमारा क्वेश्चन मार्क से खत्म होगा। और पहला अक्षर हमेशा क्या होता है, हमारा कैपिटल होता है। लेकिन दोस्तों यहां कैपिटल से मुझे एक छोटी सी बात याद आ गई, जब भी आप आई को, आई को सेंटेंस के बीच में लिखें तो भी अकेला है, लेकिन वो हमेशा कैसे लिखे जाएगा, कैपिटल लेटर्स में ही आई को आप लिखेंगे। कभी भी इसको ऐसे छोटा आई मत लिख देना, क्योंकि जब ये अकेला आएगा तो इसको अपने पैरों पे खड़े होने के लिए थोड़ा बड़ा होना पड़ता है, बचपन में ही ये बड़ा हो जाएगा। तो इसको हमेशा कहां लिखो, सेंटेंस में कहीं भी अकेला आए इसको कैपिटल लेटर्स में लिखो। और अगर आप English बोलने की प्रैक्टिस शुरू करने जा रहे हैं तो आपके लिए बेहद जरूरी है ये सेंटेंस टाइप, जिसको हम कहते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। चाहे छोटा बच्चा हो या बिगनर हो या आपका बेसिक लेवल, जीरो लेवल, जो भी लेवल हो, हर कोई पहली बार English बोलना सीखता है। English के सेंटेंस को अगर कोई बोलेगा पहली बार तो इंपेरेटिव ही बोलेगा। जैसे बैठ जाओ, सिट डाउन, बाहर जाओ, गेट आउटसाइड, खड़े हो जाओ, स्टैंड अप, रुको, स्टॉप, भागो, रन, लिखो, राइट। ये एक शब्द से लेकर दो या तीन शब्द के जो भी आपको सेंटेंसेस पहली बार सुनने को मिलते हैं इंस्ट्रक्शंस के तौर पे, वो हमारे इंपेरेटिव ही होते हैं। और यहीं से आपको अपनी English सीखने की जो जर्नी है उसको शुरू करना होता है। देखिए ये इंपेरेटिव सेंटेंस, ये वो सेंटेंस हैं जो कि एक्सप्रेस करते हैं, बताते हैं अगर किसी ने आपसे रिक्वेस्ट की है, जैसे please sit down, please keep quiet, कहते हैं ना टीचर, ये भी क्या है, इंपेरेटिव सेंटेंस। कमांड, जैसे आपको हुक्म दिया है, गेट आउट, बाहर चले जाओ, get out, listen to me, मेरी बात सुनो। तो इस तरह की कमांड, या आपको ऑर्डर दे दिया जाए कि आपको यह काम करना होगा, you have to do this work now, कि आपको यह काम अभी करना है, do it now. तो इस तरह का अगर आपको कोई हुक्म देता है वो भी आपका कहां आएगा, इंपेरेटिव सेंटेंस। एग्जाम्पल देख लो, bring me a glass of water, मेरे लिए पानी का ग्लास ला दो, प्लीज क्लोज द डोर, ये क्या हो सकता है, ये आपकी कमांड हो सकती है, किसी ने आपको कुछ करने के लिए कहा है। ऑर्डर होता है एक आदेश, पूरा हुक्म जो आपको मानना है, लागू करना है। जैसे do it now, इस काम को अभी कीजिए। पार्क द कार आउटसाइड, की गाड़ी को बाहर खड़ी कीजिए। ये आपके लिए ऑर्डर होते हैं। और इनको लिखने के लिए आपको किन बातों को ध्यान में रखना जरूरी है, पहला लेटर इनका भी हमेशा क्या रहेगा, कैपिटल रहेगा। भाई सेंटेंस कोई भी हो, पहला लेटर हमेशा कैपिटल ही होता है। फिर और ये खत्म किससे होता है, पीरियड से, यानी कि फुल स्टॉप से।
और आमतौर पर जो सब्जेक्ट होता है वो इसमें मेंशन नहीं होता। लेकिन ये मत सोचिए कि जो मैंने आपको पहली स्लाइड में बताया सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट होता ही नहीं है, बिल्कुल होता है। यहां पे आपका सब्जेक्ट जो है वो छुपा हुआ होता है, जिसका मतलब होता है यू, ठीक है, लिखा नहीं जाता लेकिन ये अंडरस्टूड होता है। तो ये बात आपको याद रखनी है। अब है आपका एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। जब भी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस सुनते हो आपको लगता है याद करने में दिक्कत होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये सेंटेंसेस बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक इंसान हैं, इमोशन से भरे हैं, फीलिंग से भरे हैं, आपको गुस्सा भी आता है, आपको खुशी भी होती है, आपको हैरानी भी होती है। तो आप ये एक्सप्रेशंस जब English में बोलते हो तो उन सेंटेंस टाइप को कहा जाता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। ध्यान से देखिए, जैसे वी वॉन, हम जीत गए, तो आपने बेशक ये सिंपल सेंटेंस बोला है, लेकिन अगर वो सेंटेंस बोलते वक्त आपकी एक्साइटमेंट लेवल अलग है तो सेंटेंस टाइप भी बदल जाता है, क्योंकि इसमें एक तो ग्रामर के रूल आगे पीछे हो जाते हैं, टाइप थोड़ा अलग है। कैसे, ध्यान से देखिएगा। व्हाट एन आइडिया, तो यहां से आपको देखकर लगेगा कि अरे ये तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। मैं अगर कहता हूं what a view it is, कि कितना खूबसूरत दृश्य है, व्हाट अ ब्यूटीफुल डे, कि कितना खूबसूरत दिन है, what a beautiful picture it is, कितनी खूबसूरत तस्वीर है। तो इसमें मैंने शुरू में डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल जरूर किया है, लेकिन वो मैंने अपनी एक्साइटमेंट को बताने के लिए इस्तेमाल किया है। तो आप हमेशा अवेयर रहिएगा, हमेशा लोग इसमें गलती कर जाते हैं, इसको इंटेरोगेटिव से मिक्स कर देते हैं, क्योंकि रट्टा मारते हैं ना, आदत पड़ जाती है, डब्ल्यू एच से जो भी शुरू होगा उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा। लेकिन मैं कहता हूं do you know who I am, तो आपको क्या लगा, हु आई एम मैंने क्या बोला है, इंटेरोगेटिव है या एक्सक्लेमेटरी? कमेंट में बताइएगा। नेक्स्ट देखिए, शी इज अनप्रेडिक्टेबल, कि उसको समझ पाना बहुत ही मुश्किल है, अनप्रेडिक्टेबल जिसका आप अंदाजा ना लगा सके, ये आपका एक्सक्लेमेटरी है। यू आर अडोरेबल, तो आप बहुत खुश होते हैं, जैसे कोई छोटा बच्चा होता है, आपका खुद का भी होता है, उसके लिए भी आप कहते हैं baby you are so cute. तो वो सारे सेंटेंस आपके क्या हैं, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। इसमें हमें लिखते वक्त क्या ध्यान रखना है, ध्यान से देखिए, हमेशा ये भी कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा, लेकिन ये खत्म होगा एक्सक्लेमेशन मार्क से। जो ये मार्क आप देख रहे हैं, हमेशा जो भी आपको सरप्राइज का, फियर का, एक्साइटमेंट का, तो ये जो इमोशन, फीलिंग, स्ट्रॉन्ग इमोशन और फीलिंग दिखाने वाले सेंटेंस हैं, इस तरह के इमोशंस जो दिखा रहे हैं, हमेशा उन पर एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का ये साइन जरूर लगाइएगा लिखते समय, ताकि पढ़ने वाले को भी वो मोमेंट को समझने में आसानी हो। Happy birthday, hello, good morning, ये किस तरह के सेंटेंस हैं भाई? जो अभी मैंने आपको बोला है वो सारे आपके ऑप्टेटिव सेंटेंस हैं। किसी को भी आप दुआ दे रहे हो, आशीर्वाद दे रहे हो, विश कर रहे हो, ग्रीट कर रहे हो, ये सारे आपके क्या हैं, ऑप्टेटिव सेंटेंसेस। तो ध्यान से देखिए, ये वो सेंटेंस हैं जो आमतौर पर एक्सप्रेस करते हैं, जताते हैं क्या, विश, किसी को दुआ देते हैं, ठीक है, किसी के लिए दुआ मांगते हैं, और ये जाने जाते हैं किसके लिए, also to wish them luck, कि अच्छे लक के लिए हम कहते हैं ना good luck, all the best. ये सारे सेंटेंस हमारे ऑप्टेटिव सेंटेंस के टाइप में आते हैं। अब देखिए, may you be blessed with a good job, भगवान करे तुम्हारी अच्छी नौकरी लगे। गुड लक, कि आपका लक अच्छा रहे, all the best, happy birthday, good morning, good afternoon, ये सारी तरह के सेंटेंस आपके क्या हैं, आपके ऑप्टेटिव सेंटेंसेस हैं। अब देखिए इसमें हमें किन बातों का ध्यान रखना है। नॉर्मली जो मे, विश, लेट या हैव, इनसे जो स्टार्ट करते हैं ना, उन्हें हम कहते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस। और ये किसमें और इस्तेमाल हो सकते हैं, किसी स्पेशल ओकेजन पे, जैसे हम किसी को हैप्पी बर्थडे बोलते हैं, ये भी किसमें आता है, ऑप्टेटिव सेंटेंस में। तो ये हो गए हमारे पांचों टाइप। और अब आपको करनी है प्रैक्टिस, तो क्विज तैयार है। तो अब करते हैं क्विज। आपने अगर वीडियो पूरे ध्यान से देखी है तो आप चुटकियों में बता पाएंगे कि ये कौन से टाइप के सेंटेंसेस हैं। आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं ताकि हम अपने जवाब लिखने अब शुरू करें। तो सबसे पहले leave the keys under my doormat. तो अगर आपको कोई कह रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है या कमांड दे रहा है, ये आपका इंपेरेटिव होता है भाई। फिर let the world be a peaceful place, कि इस जहां को एक शांति प्रिय जगह बनने दो, ये लेट का इस्तेमाल किया है, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया ऑप्टेटिव, ठीक है। तो he can't get out of bed in the morning, आपने अगर कैन के बाद नॉट देख लिया है तो आप भी समझ गए कि भाई ये तो हमारा नेगेटिव सेंटेंस है। हाउ सैड इज दिस, आपने ये मार्क देख लिया, आपको पता चल गया कोई बहुत उदास है और उसने ये सेंटेंस बोला है कि कितने दुख की बात है, ये हमारा हो गया एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। और जो नेक्स्ट है हमारा प्लीज ओपन विद केयर, तो आपने यहां प्लीज देख लिया, कोई रिक्वेस्ट कर रहा है, ये हमारा सेंटेंस हो गया इंपेरेटिव। आई होप आप सबके सारे सेंटेंसेस सही हो रहे हैं, अब तक सभी गेस सही हैं। Wish you many more returns of the day, तो ये भी क्या है हमारा ऑप्टेटिव है, क्योंकि हम किसी को विश कर रहे हैं। You have really big eyes, आप सरप्राइज हैं कि यार तेरी आंखें कितनी बड़ी हैं, और एक्सक्लेमेशन मार्क आपने देख लिया, आपको भी पता चल गया कि ये हमारा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। अब आप किसी को कहते हो कॉल मी, तो आपने रिक्वेस्ट की है या कमांड दिया है, एडवाइस किया है, क्या किया आपने, रिक्वेस्ट की कि है कॉल मी, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया इंपेरेटिव सेंटेंस। तो ये समझना आपके लिए धीरे धीरे बहुत आसान होने वाला है। नेक्स्ट है what a big mess you have made. Again आप क्या देख रहे हैं, एक और exclamatory sentence. W H word से स्टार्ट जरूर है, लेकिन ये क्या बता रहा है कि कितना बड़ा रायता तुमने फैला दिया है, कितना ही बड़ी गड़बड़ तुमने कर दी है। फिर walk on the right side of the pathway, की जो पगडंडी है उसके राइट साइड पर चलो। तो आपको कोई एडवाइस दे रहा है और ये एडवाइस आपकी किसमें आती है, इंपेरेटिव टाइप के सेंटेंसेस में। और आगे बढ़ने से पहले बहुत बड़ी खुशखबरी आप सबके लिए कि हमारा नया बैच उड़ान 2.0 तीन महीने का कोर्स, कंप्लीट स्पीकिंग कोर्स सभी के लिए शुरू हो चुका है। इसमें आपको लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग चारों सेक्शंस की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, वो भी एक साल की वैलिडिटी के साथ कि आपको कभी भी प्रैक्टिस करनी हो कोर्स खत्म होने के बाद तो आप अपनी प्रैक्टिस कर सकें। फिर दोस्तों ये लिसनिंग, रीडिंग, प्रोनाउंसिएशन और English स्पीकिंग की क्लासेस आपको मिलने वाली हैं सिर्फ और सिर्फ एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। तो ये कोर्स स्टार्ट हो चुका है 2 सितंबर से, रात को 8 बजे इसका टाइम है, मंडे टू फ्राइडे आपकी ये क्लासेस चलेंगी। और आपको अगर कोई भी क्वेरी है, कुछ भी आपको पूछना है तो मेरे इन दो ऑफिस के नंबर्स पर आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं, eight triple two zero one six five eight zero या nine five double nine one seven zero three eight four. और इस कोर्स का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है कि जूम क्लासेस आप सभी की मेरे साथ स्पीकिंग की क्लास होंगी, जिसमें हम एक दूसरे से बात करेंगे। मैं आप सबकी मिस्टेक्स के बारे में बात करूंगा, आपकी स्पीकिंग की जो झिझक है वो दूर होगी, नर्वसनेस दूर होगी, और मैं आप सबका English का स्पीकिंग लेवल चेक करके आपको ये बताऊंगा पर्सनली कि आपको कहां-कहां किन-किन एरियाज में इंप्रूवमेंट करने की जरूरत है। तो जल्दी से क्लासेस में जुड़ने के लिए English lovers की एप्लीकेशन आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और उड़ान 2.0 का कोर्स आज ही आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको हमारे बाकी कोर्सेज के बारे में रेगुलर अपडेट्स चाहिए तो आप English lovers एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। और आप अगर यहां रिव्यूज पढ़ेंगे तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि यहां पर बच्चे सिर्फ English को सीखते नहीं हैं, समझते भी हैं और बहुत जल्दी अपनी English में बदलाव लेकर आते हैं और एक अच्छे स्पीकर बन जाते हैं। दूसरा, जैसे ही आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे तो आप लोगों के सामने ये पेज खुल जाएगा। तो आप बाय कोर्सेज पर जाएंगे तो आपको यहां पर उड़ान 2.0 कोर्स ऐसे दिखेगा। एक आगाज 2.0 कोर्स भी चल रहा है जो ऑलमोस्ट आधा कोर्स कंप्लीट हो चुका है। इसमें भी लाइव क्लासेस चलती हैं PDF के साथ और 25 प्लस PDF, वो भी 16 घंटे की ऑडियो फाइल के साथ। ये PDF का कोर्स अलग से मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। ये कोर्स है सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए का। तो अगर किसी को स्टडी मटेरियल चाहिए, लाइव क्लासेस चाहिए, रिकॉर्डेड क्लासेस चाहिए, सब कुछ हमारी इस एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। और लेटेस्ट ऑफर्स का फायदा उठाने के लिए आप इस एप्लीकेशन को आज ही डाउनलोड कर लें। और आज की क्लास की फ्री PDF आपको हमारे Telegram channel English lovers official पर मिल जाएगी, जहां आप जैसे ही एक लाख साठ हजार भाई बहन जुड़े हुए हैं। आप सब दोस्त भी वहां पर जुड़ जाइए। और जो भी हमारी English की क्लासेस होती हैं यूट्यूब चैनल पर, सभी PDF आपको वहां फ्री मिलेंगी। और ये जो 30 दिनों का spoken English course हम PDF के साथ कर रहे हैं, इसकी पिछली क्लासेस आपने अगर नहीं देखी हैं तो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा रखा है। आप बिना इधर उधर जाए, बिना कंफ्यूज हुए सिर्फ उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आने वाली जो वीडियोस हैं वो भी आपको इसी लिंक से मिलेंगी और जो पीछे की क्लास आपकी रह गई है वो भी आप जरूर देखिएगा। क्लास वन से अगर आप स्टार्ट करेंगे तो क्लास थर्टी तक जब आप पहुंचेंगे तो आपकी English का लेवल बहुत अच्छा हो चुका होगा। तो इसी उम्मीद के साथ कि हम साथ जुड़े रहेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि फ्री में सभी लोग English को सीख पाएं। और अगर मेरे साथ आपको लाइव क्लासेज में जुड़ना है, स्पीकिंग क्लासेज मेरे साथ करनी है, तो हमारी एप्लीकेशन English Lovers को डाउनलोड करके हमारे उड़ान कोर्स को आज ही ज्वाइन करें। तो मिलता हूं आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, शुक्रिया, thanks a lot and keep learning.